Hello students, today I'll teach you question answer of class 8th chapter 12. The chapter is Beat the Clock. So let's understand the meaning of this title. Clock means क्या होता है? घड़ी। जो दीवार पर क्लॉक रहता है ना, उसको बोलते हैं क्लॉक। दीवार पर टांगने वाली घड़ी क्लॉक कहलाती है और कलाई पे बांधने वाली घड़ी घड़ी क्या कहलाती है? वॉच। ठीक है ना, रिस्ट वॉच हो गया। ठीक है, तो beattheclock, इसका हम मीनिंग समझ लेते हैं। बीट मीन्स होता है मात देना, हराना। ठीक है, और क्लॉक मीन्स हो गया घड़ी। तो घड़ी को कोई कैसे हराएगा? तो इसका हम लिटररी मीनिंग निकालेंगे टाइम। क्लॉक मीन्स क्या लिखेंगे? टाइम। तो टाइम को कैसे हराया जाए, टाइम से कैसे जीता जाए, मुख्य रूप से यही अर्थ निकलेगा। टाइम को कैसे मात दिया जाए। ठीक है, इस चैप्टर को पढ़ाए हैं नहीं बता, इस चैप्टर को पढ़ाए हैं कि नहीं बता दीजिएगा, अगर होगा तो हम इस पर वीडियो तैयार कर देंगे। हम इसका question answer देख लेते हैं। ठीक है, question answer यहाँ से स्टार्ट होता है। कह रहा है कि लेट्स कंप्रीहेंड, चलिए कंप्रीहेंड करते हैं। थिंक एंड टेल, सोचिए और बोलिए। Answer the following questions briefly. Briefly means होता है संक्षिप्त रूप में, ठीक है ना। नीचे के सवालों का जवाब संक्षिप्त रूप में देना है। हाउ कैन वी, मतलब वी मतलब हम लोग, हम लोग कैसे, अवॉइड करना मीन्स होता है नकारना, त्यागना, ठीक है ना, कैसे त्याग सकते हैं। वेस्टिंग टाइम, टाइम बर्बाद करने से कैसे बच सकते हैं, एक तरह से इसका मीनिंग निकला। ठीक है, तो आंसर लिखे हैं इसका, we should have a to do list. हमें हमारे पास होना चाहिए एक टू डू लिस्ट होना चाहिए, मतलब हमें क्या-क्या करना है वो दिन के शुरुआत में ही हमें लिस्ट मिल जाए तो हम अपनी समय ऐसे ही बेफालतू को बिताने से बच जाएंगे। ठीक है ना। एंड और क्लटर फ्री टेबल, और जो हम टेबल यूज़ करते हैं पढ़ने के लिए उस टेबल पर ज़्यादा कूड़ा कचरा या बेकार की सामानें नहीं रखेंगे। ठीक है, टू सेव टाइम, जिससे कि हम क्या होंगे अपना समय वे-, अ, बचा लेंगे वाइल स्टडिंग, पढ़ने के दरमियान। नहीं तो क्या होगा, हमारा आधा से ज़्यादा समय उसी टेबल को साफ करने में, कौन सी किताबें पढ़नी है इसी को सोचने में निकल जाती है। फिर सेकेंड क्वेश्चन है, why should we keep our table clutter free. हमें अपनी टेबल क्लटर फ्री मीन्स बेकार की चीज़ों को हटाकर क्यों रखनी चाहिए। तो इसका आंसर लिखेंगे, we should keep our table, हमारे टेबल को, ठीक है ना, हम लोगों को क्या करना चाहिए, क्या करना चाहिए, we should keep our table clutter free means साफ रखना चाहिए। ठीक है ना, समझे, समझे ना। टू सेव टाइम, जिसे क्या करें हम, टाइम बचा ले, अ, टाइम बचा ले, ठीक है ना। समय बचाने के लिए हम लोगों को टेबल को साफ रखना होता है। एंड यूटिलाइज इन स्टडी, और जो समय हम लोग बचाते हैं उन्हीं समय को हम लोग क्या करेंगे, उपयोग कर लेंगे पढ़ाई में। ठीक है, थर्ड क्वेश्चन है, what step should we take, हम लोगों को कौन सी स्टेप लेनी चाहिए, ठीक है ना, किस तरह का कदम उठानी चाहिए। To do the most important things first, सबसे ज़्यादा महत्वपूर्ण चीज़ों को पहले करने के लिए कौन सी कदम उठानी चाहिए। तो इसका हम आंसर लिख रहे हैं, we should make a to do list, हम लोगों को टू डू लिस्ट बनाना चाहिए। To do the most important things first, जैसे कि क्या हो, जो सबसे महत्वपूर्ण चीज़ें हैं उनको हम पहले कर सकें, ठीक है ना।
अगर हमारे पास एक प्रिपेयर्ड प्लान होता है तो हम लोग उस काम को जल्दी और समय पर कर लेते हैं, ठीक है। आगे b.2 बोल रहा है थिंक एंड राइट, सोचिए और लिखिए। राइट टी फॉर ट्रू, अगर सही होगा ना कथन तो उसके लिए हम टी लिख देंगे। And F for false statements, अगर स्टेटमेंट क्या है, फॉल्स है मीन्स गलत है, तब एफ लिखेंगे और सही है मीन्स टी लिखेंगे, ठीक है। तो हम क्वेश्चन रीड कर लेते हैं, उसके बाद हम इसका रिस्पॉन्स करेंगे, ठीक है ना। रिमझिम वाज एबल, रिमझिम जो थी ना योग्य थी, एबल मीन्स क्या होता है, योग्य होना, योग्य थी टू स्टडी कि पढ़ सके, ठीक है ना, पढ़ने के योग्य थी। अकॉर्डिंग टू हर प्लान, जैसा उसका प्लान था रिमझिम का उसके हिसाब से, अकॉर्डिंग मतलब होता है के अनुसार, हर प्लान अपनी प्लान के अनुसार रिमझिम पढ़ पा रही थी क्या, नहीं पढ़ पा रही थी, इसलिए एफ लिखे हैं, ठीक है। फिर सेकेंड क्वेश्चन है there are many things, many means होता है बहुत सारा, more than one is many, ठीक है। बहुत सारा चीज़ जो है, थिंग्स मीन्स चीज़ें, बहुत सारी चीज़ों जो हैं, चीज़ें जो हैं दैट डिस्टर्ब अस, जो हमें डिस्टर्ब करती है, ठीक है ना, जो हमें क्या करती है, डिस्टर्ब मतलब परेशान करती है। एंड वेस्ट आवर टाइम, और हमें क्या करती है, हमारे समय को वेस्ट करती है, बेकार करती है, ऐसी बहुत सारी चीज़। ये तो आपको तो आप सबको भी पता होगा, ऐसा बहुत सारा चीज़ है, तो लिखे हैं ट्रू। फिर थर्ड क्वेश्चन है प्रॉपर ऑर्गेनाइजेशन एंड प्लानिंग, अगर हम प्रॉपर ऑर्गेनाइज रहेंगे, तैयार रहेंगे और प्लान करके रखेंगे तो can help avoid wasting time, तो वो क्या हेल्प करेगा हम लोगों को टाइम वेस्ट करने से बचाने में, ठीक है ना, टाइम की बर्बादी करने से वो हमें बचाएगा कि अगर हम प्लान करके रखेंगे कि कौन सा काम पहले करना है, खुद को तैयार रखेंगे तो बिल्कुल करेगा, तो इसका लिखेंगे ट्रू। फिर फोर्थ क्वेश्चन है इट इज़ नॉट नेसेसरी, कोई ज़रूरत नहीं है, कोई आवश्यक नहीं है, टू हैव सेपरेट नोटबुक्स, कि अलग-अलग सब्जेक्ट्स के लिए अलग-अलग बुक्स बनाएं, नोटबुक्स बनाएं, इसकी कोई ज़रूरत नहीं है। है, बिल्कुल ज़रूरत है। फॉर डिफरेंट सब्जेक्ट्स, अलग-अलग सब्जेक्ट्स के लिए अलग-अलग नोटबुक नहीं बनानी चाहिए, बनानी चाहिए, ये गलत बोल रहा है इसलिए फॉल्स लिखें, ठीक है ना। जब हम अलग-अलग सब्जेक्ट्स के लिए अलग-अलग नोटबुक बनाते हैं तो हम लोगों को बहुत सारा टाइम क्या होता है, बच जाता है, हम लोग एक सब्जेक्ट को तुरंत रिवाइज कर पाते हैं, ठीक है। नहीं तो क्या होता है, वही हम लोगों का टाइम खा जाता है, ठीक है। आगे देखिए क्वेश्चन नंबर फाइव है। फाइव नंबर क्वेश्चन में क्या कहता है, ड्यूरिंग स्टडी, पढ़ाई के दरमियान, ठीक है, स्टडी टाइम मीन्स पढ़ने के समय में, we should avoid talking to our friends, हमें अपने मित्रों से बात करना नहीं करना चाहिए, ठीक है ना, हमें अपने मित्रों से बात नहीं करना चाहिए पढ़ाई के दरमियान। ऑन टेलीफोन, फ़ोन पर, एंड मोबाइल, और मोबाइल पर, सही बात है, हमें क्यों बात करना है, पढ़ाई के समय में सिर्फ पढ़ाई होना चाहिए, तो ट्रू लिखें, ठीक है। फिर क्वेश्चन नंबर फाइव है इट सेव्स टाइम, यह हमें, यह हमारे समय बचाती है। If we keep the study table clean, अगर हम अपनी पढ़ाई की टेबल को साफ रखते हैं तो यह हमारे समय बचाती है। एंड और फ्री फ्रॉम अनवांटेड थिंग्स, और अनचाहे चीज़ों से क्या करती है, हम लोगों को स्वतंत्र कर देती है, तो बिल्कुल सही, ठीक है ना, ट्रू होगा। सेवन नंबर क्वेश्चन है वी शुड नेवर से, हम लोगों को कभी नहीं कहना चाहिए नो, नो हम लोग कभी नहीं कहेंगे टू आवर फ्रेंड्स, अपने दोस्तों को बिल्कुल कहेंगे।
जब हमें महत्वपूर्ण महत्वपूर्ण चीज़ों की जानकारी मिल जाएगी, हमारे लिए कौन सा काम महत्वपूर्ण है, तो हमें अपने दोस्तों को ना कहना चाहिए, ठीक है ना। पढ़ाई के समय हम दोस्त से ज़्यादा अपनी किताबों से दोस्ती करेंगे, ठीक है। क्वेश्चन नंबर एट है, प्रिपेयरिंग ए लिस्ट, एक लिस्ट तैयार करना, हेल्प अस, हम लोगों को हेल्प करता है, to do important things first, पहले जो इम्पोर्टेंट है उसको पहले करने में, ट्रू, ठीक है। आगे है answer each of the following questions in about seventy words, नीचे के सभी सवालों का जवाब सत्तर शब्द में देना है। वाई कुडंट रिमझिम, रिमझिम क्यों नहीं कर सकी, स्टडी मीन्स पढ़ाई क्यों नहीं कर सकी, as much as she wanted, जितना वह चाहती थी उतना क्यों नहीं पढ़ सकी, ठीक है ना। Have you ever faced such a situation, क्या आपने कभी इस तरह की परिस्थिति झेली है। What did you do, तो आपने क्या किया इस तरह की परिस्थिति में आकर। इसका आंसर लिख रहे हैं, Rimjhim could not study as much as she wanted to do. Rimjhim study नहीं कर सकी, स्टडी मीन्स पढ़ाई नहीं कर सकी, एज मच एज मीन्स उतना ज़्यादा जितना ज़्यादा, शी वांटेड टू डू वह करना चाहती थी। बिकॉज क्यों नहीं कर सकी, क्योंकि of her, because of her, because of के सीधा एक साथ लिखिएगा और इसका मतलब हो जाएगा क्योंकि, क्योंकि हर मेसी स्टडी टेबल, जो उसका जो गंदा पढ़ाई टेबल जो था ना, and she had not organised time table, और उसके पास कोई तैयार टाइम टेबल नहीं था कि कौन समय में कौन सा चीज़ पढ़ना है, ये सभी उसको पढ़ाई करने में बाधाएं थी, ठीक है। यस मीन्स हाँ, आगे जो क्वेश्चन पूछ रहा था ना, क्या आप इस तरह की सिचुएशन फील किए हैं, तो हम लिखेंगे यस, हाँ हम भी फील किए हैं। I have also faced such a situation, इस तरह की परिस्थिति मेरे सामने में भी आया, बट लेकिन आई डिड मैनेज, लेकिन मैंने मैनेज किया the time table, time table को मैनेज किया because of my mother's guidance, क्योंकि मेरी माँ ने इसके लिए गाइडेंस दिया था, मेरी माँ ने इसके लिए समझाया था, ठीक है। सेकेंड क्वेश्चन है list the dos and don'ts, हमें क्या करना चाहिए और क्या नहीं करना चाहिए, ऐसी चीज़ों को लिस्ट बनाइए, ठीक है। विच कैन हेल्प यू, जो आपको मदद कर सकता है, सेव योर टाइम, जो आपकी समय बताने में बचाने में मदद कर सकती है, ऐसे चीज़ों को लिस्ट बनाइए। Do you agree with these ways, क्या आप इन तरीकों से एग्री करते हैं, ये सभी तरीका आपके लिए हेल्पफुल हैं। इसका हम आंसर लिखे हैं डूज एंड डोंट्स, क्या करना चाहिए इधर लिख दिए, क्या नहीं करना चाहिए इधर लिख दिया, एक टेबल तैयार कर दिए हैं। जैसे फर्स्ट पॉइंट क्या है, प्रॉपर नोटबुक मेकिंग हैबिट। अगर हम एक हैबिट डेवलप कर लेते हैं कि हर एक सब्जेक्ट के लिए एक प्रॉपर नोटबुक तैयार करेंगे तो ये हम लोगों को काफ़ी हेल्प करेगा टाइम सेव करने में, ठीक है ना। ऑल फॉर वन नोटबुक, और सभी के लिए एक ही नोटबुक नहीं रखेंगे, ये हमें नहीं करना चाहिए। क्लटर फ्री स्टडी टेबल, जो स्टडी टेबल होगा उसको ज़्यादा मेसी नहीं रखेंगे, गंदा नहीं रखेंगे, ठीक है। Don't mess study table with unnecessary things, study table जो है उसको अननेसेसरी ज़रूरत की चीज़ जो नहीं है उनसे चीज़ों को हटा के रखेंगे, जैसे रिमोट, मोबाइल एट्सेट्रा वहाँ पे नहीं रखेंगे। फिर कहता है time table for a proper subject, एक खास सब्जेक्ट्स को कितना टाइम देना है इस पर भी काफ़ी ध्यान देंगे।
ठीक है ना। Should not focus on only one subject, एक ही सब्जेक्ट पर हमें फोकस नहीं करनी चाहिए क्योंकि सभी की नॉलेज हमें होनी चाहिए, ठीक है। हाँ, आगे लिखे हैं इसका द एबव मेंशन वे, जो आगे ऊपर मेंशन किया गया है वे, जो तरीका मेंशन की गई है, are useful for making our study table effective. हमारे हमारे स्टडी को, ठीक है ना, हमारी पढ़ाई को प्रभावित बनाने के लिए हम लोगों की ये जो है ऊपर लिखी जो वेज है, जो तरीके हैं, काफ़ी हेल्पफुल होगा। And I agree with this ways, और इन तरीके से मैं एग्री करता हूँ, ठीक है ना, मैं सहमत हूँ। फिर आगे थर्ड नंबर क्वेश्चन है, क्वेश्चन क्या है कि टेलीफोन एंड मोबाइल, टेलीफोन और मोबाइल जो है ऑफन वेस्ट आवर टाइम, प्रायः हमारे समय को बर्बाद करता है। List some of the ways in which we can use them properly, कुछ ऐसे तरीकों को बात तरीकों को बताइए जिसके द्वारा हम लोग क्या करेंगे, इसका प्रॉपर यूज कर पाएंगे, ठीक है। तो हम इसका आंसर लिखे हैं telephone and mobile often waste our time. Telephone और मोबाइल जो है ऑफन मीन्स होता है प्रायः, प्रायः हमारे समय को क्या करता है, वेस्ट करता है, मीन्स बर्बाद करता है। सो, इसलिए टू सेव इट, इसे समय को बचाने के लिए it is very much important, बहुत ज़्यादा ज़रूरी हो जाता है to make a to make a list of to do, to do यहाँ लिखिएगा, ठीक है, टू डू, एक ऐसा लिस्ट तैयार करेंगे जिसमें हमें क्या करना नहीं करना वो लिखा रहे, ठीक है ना। To do task with time period, time period के हिसाब से लिखेंगे कि कितना समय तक हमें ये सब्जेक्ट पढ़ना है और कितना समय तक हमें फ़ोन पे बात करना है, ठीक है। सो that, जिससे क्या होगा, वी सो that way, उस तरीके से will help to save our time, वो जो है हमारा समय बचाएगा while using phone, phone use करते समय, ठीक है। For example we should not watch videos online more than two और थ्री आवर्स। उदाहरण के तौर पे हम टाइम सेट कर सकते हैं, रिमाइंडर सेट करते हैं फ़ोन में कि दो या तीन घंटे से ज़्यादा हम लोगों को वीडियोज़ नहीं देखना है, ठीक है। फोर्थ नंबर क्वेश्चन है how does a chart list of things to be done, एक चार्ट जो है और जो चीज़ों की चीज़ों की जो लिस्ट है उसे कैसे to be done help by to be done help us use time properly, हमें कैसे हेल्प करती है हमारे समय को सही सही यूज करने में। तो इसका आंसर लिखे हैं a list of to do task, एक ऐसा लिस्ट जो हमें क्या करना है नहीं करना वो बताए, वो लिस्ट चार्ट लिस्ट या चार्ट जो है help us to save our time, वो हमारे समय को बचाने में मदद करता है। बिकॉज क्योंकि it reminds me the task और प्लान अकॉर्डिंगली टाइम, क्योंकि यह समय के अनुसार हमें हमारा टास्क, हमें हमारा काम याद दिलाते रहता है। So that we could complete our goal on time, जिससे कि हम अपने समय के अनुसार ही उस टास्क को कंप्लीट कर सकें। आगे है सी पॉइंट में वर्ड स्टडी, इसमें वर्ड स्टडी के बारे में बात किया गया है। Circle the words with wrong spelling, कहा कि वैसे स्पेलिंग को सर्कल कीजिए जिसकी स्पेलिंग गलती है, ठीक है। करेक्ट देम, उसे फिर सही भी करना है। जिसकी देखिए system, S Y S T E M system होता है।
मैराथन सही है, यहाँ पर गोल नहीं करिएगा, ठीक है, नहीं सही है, स्पेलिंग सही है, और जो गलत है उसको हम सही करके लिख दिए हैं नीचे। फिर ग्रामर में क्या होता है, G R A M M A R grammar होता है। इसको लिखने के एक और तरीका है, आर ए एम राम लिख दीजिए, ठीक है। फिर इसी को उल्टा लिखिए, M A R, M A R लिख दीजिए, आगे एम जी लिख दीजिए, ग्रामर, ठीक है ना। इसका स्पेलिंग पहचानने का एक तरीका है। फिर देखिए राइटिंग में डबल टी होता है, नहीं राइटिंग में ऐसे भी होता है, W R I T I N G, writing ऐसे ही होता है, तो राइटिंग लिख दिए। फिर नेसेसरी भी सही है, पर्टिकुलर भी सही है, डिफरेंट भी सही है, डिवेरिस भी सही है, इंटरप्ट गलती था, ठीक है ना, I N T E double R होता है, तो यू पी टी इंटरप्ट हो गया। फिर देखिए क्रेजी भी सही है, सबल, सबल भी सही है, एस एच यू सटल है, सटल, सबल नहीं है, सटल, सटल भी सही है। उसके बाद ट्राइबियल गलती था, T R I V A L होता है, ठीक है, ट्राइबल। फिर आगे देखिए यहाँ पे कहता है सी पॉइंट टू में read the lesson again and pick out the synonyms of the following words. Lesson को फिर से पढ़िए, जो चैप्टर अभी पढ़े हैं ना, first role in my life, इसको फिर से पढ़ना है और इसमें से साइनोनिम्स खोजना है इन सभी शब्दों का। Write then, write them down in the space given below, नीचे जो स्पेस दिया हुआ है इसमें लिखना है फिर उसको। जैसे एंजाइटी मीन्स होता है चिंता फिक्र, तो इसका मिलता जुलता अर्थ क्या होगा, वरी। वरी मीन्स भी क्या होता है, चिंता। डिसिप्लिन मीन्स, डिसिप्लिन नहीं होता है स्कूल में हम लोग मेंटेन करते हैं डिसिप्लिन, डिसिप्लिन में रहते हैं तो मतलब रूल मानते हैं, रूल फॉलो करते हैं, ठीक है ना। तो रूल हो गया इसका सिनोनिम। सिनोनिम मीन्स होता है मिलता जुलता अर्थ, ठीक है ना। करेक्ट मीन्स सही, राइट मीन्स भी सही होता है। टीडीली, टीडीली मीन्स साफ सुथरा, क्लीन मीन्स भी साफ सुथरा हो गया। असिस्ट मीन्स मदद करना, हेल्प करना, इसको हेल्प लिख दिए, एड भी लिख सकते हैं। आफ्टर वर्ड्स मीन्स हो गया के बाद, यहाँ पर लेटर लिख दिए। प्लीड मीन्स हो गया किसी से रिक्वेस्ट करना, आग्रह करना, तो यहाँ रिक्वेस्ट लिख दिए, ठीक है। फिर आगे है स्ट्रॉन्ग को सिनोनिम लिखना, मीन्स हार्ड जो होता है उसको भी तो स्ट्रॉन्ग बोलते हैं। सर्टेनिटी मतलब फिक्स जो रहता है, जो निश्चित रहता है, तो यहाँ पर क्या किए, फिक्स लिख दिए। इनसिग्निफिकेंस मीन्स हो गया जो जिसका यूज नहीं हो, ठीक है। इनसिग्निफिकेंट मीन्स हो गया यूजफुल, तो इनसिग्निफिकेंस मीन्स हो गया यूजलेस हो गया, ठीक है ना। फिर आगे कहता है सी पॉइंट थ्री में use the following phrasal verbs from the text in your own sentences. ये सभी फ्रेजल वर्ब हैं, इनको हम लोगों को यूज करना है अपने से एक सेंटेंस बनाकर। सेट डाउन मीन्स होता है बैठना, तो the teacher sat down for a moment, teacher ने क्या किया, कुछ क्षण के लिए आराम किया, ठीक है, रेस्ट किया। सेट, सेट डाउन का मतलब मेन यही होगा रेस्ट करना। टेक ओवर, इससे क्या बना दिया, the principal took over the garden's cleaning authority. Principal ने क्या किया, गार्डन को साफ कराने की अधिकार ले लिया, ठीक है ना। टेक ओवर का मतलब होता है कि कोई चीज़ अपने, आ, पावर में ले लेना, ठीक है। टेक अप का मतलब हो गया we should take up a new plan, हम लोगों को एक नया प्लान तैयार करना चाहिए। फिर कॉल अप के क्या बना दिए, शी कॉल द मीटिंग, वह मीटिंग को बुलाती है, ठीक है। पिक ओवर मतलब क्या हो गया, the prices of gold has peaked over, price जो गोल्ड का है बहुत ज़्यादा बढ़ गया है, ठीक है। फिर आगे है there are many compound words used in the text, text में बहुत सारा कंपाउंड वर्ड यूज हुआ है। Here are two of them, उनमें से दो वर्ड यहाँ पर दिखाया गया है। जैसे देखिए नोट पैड, दो अलग अलग वर्ड है, दोनों जुट गया है, नोट पैड बन गया। फिर होम वर्क, दो अलग अलग शब्द जो है जुट कर एक हो गया है। उसी तरह से हमको क्या कहा था, इससे ना दस गो शब्द और अपना मन से बनाना है, ठीक है ना, इसी तरह का। तो हम यहाँ नोटबुक बना दिए, टेक्स्ट बुक बना दिए, हाँ वर्कबुक बना दिए, ठीक है। दस गो नहीं था इसमें, जो था ना कंपाउंड वर्ड्स, ऐसे वर्ड्स को चुन के इसमें लिखना था, ठीक है। फिर आगे है change the following imperative sentences into statements with an object pronoun plus infinitive. इसको एक सेंटेंस दिया हुआ है, इसको क्या करना है, चेंज कर कर बदलना है। The mother says to her daughter, mother जो है अपनी डॉटर को कहती है क्लोज द डोर, दरवाज़ा बंद करो। तो इसको बनाया कैसे है, सी सी वांट्स, मदर जो है वो चाहती है, हर उससे, किससे चाहती है, अपनी डॉटर से चाहती है, टू क्लोज द डोर, मतलब जो इधर इम्पेरेटिव सेंटेंस है ना, इसको ऐसे ही लिखना है। देखिए द टीचर सेज, टीचर बोलते हैं टू हर स्टूडेंट्स, अपने स्टूडेंट्स को, राइट एन एसे, एक एसे लिखो। तो इसका क्या लिखेंगे, सी वांट्स, जो टीचर है वो चाहती हैं हर स्टूडेंट्स, अपने विद्यार्थियों से, टू राइट एन एसे, कि एक एसे लिखा जाए। Mother, the mother says her children, mother जो अपने बच्चे से कहती है turn off the TV, TV बंद करो। तो यहाँ क्या लिखे है, she wants her to turn off the TV. उसी तरह से हम आगे भी इसको क्या करेंगे, बना देंगे। हम बना दिया, वीडियो पॉज करके देख लीजिएगा, इसमें कोई समझने वाला बात है नहीं। आगे देखिए ई पॉइंट में कह रहा है लेट्स टॉक, बातचीत करना है, work in group and talk about the things that waste our time. एक ग्रुप बनाना है, उसमें क्या करना है, हमारा समय जो बर्बाद करता है वैसे चीज़ों के बारे में बात करना है। और ऐप में क्या है, कंपोजिशन है, इसमें क्या कह रहा है, प्रिपेयर ए, ए चार्ट, एक चार्ट प्रिपेयर करना है जिसमें डूज एंड डोंट्स बताना है, मतलब कि क्या हमें करना चाहिए और क्या हमें नहीं करना चाहिए। For saving our time, for saving your study time, जिससे कि आपका पढ़ाई का समय बच जाए। यहाँ लिखे डूज, यहाँ लिखे हैं डोंट्स, जो क्या करना चाहिए क्या नहीं करना चाहिए। क्लटर फ्री टेबल, टेबल रखेंगे क्लटर फ्री, कूड़ा कचरा नहीं रखेंगे। सेल कॉल ऑन फोन, फोन पर बात नहीं करेंगे वाइल स्टडिंग, ठीक है ना, साथ में जोड़ दीजिएगा वाइल स्टडिंग, पढ़ने के दरमियान एस टी वाई यू, अरे स्पेलिंग गलती हुई, एस टी स्टडिंग, स्टडिंग के दरमियान हमें फ़ोन पे बात नहीं करना है, ठीक है। टू डू लिस्ट, एक टू डू लिस्ट लिस्ट तैयार करेंगे, सेपरेट नोटबुक बनाएंगे, वन नोटबुक फॉर होल, पूरे के लिए एक ही नोटबुक बनाएंगे तो गलत, ये गलत आदत है। टॉकिंग विथ फ्रेंड्स, फ्रेंड्स से बात करते, पढ़ाई के समय फ्रेंड्स से बात नहीं करेंगे, ठीक है। फिर यहाँ translation, इसमें कहा कि हमें अनुशासनबद्ध होना चाहिए, इसका लिखें वी शुड बी डिसिप्लिन, हमें डिसिप्लिन होना चाहिए। समयबद्धता भी अनुशासन का ही एक प्रकार है। Punctuality is a type of discipline, ठीक है। समय को बर्बाद करने का अर्थ है खुद को बर्बाद करना। The meaning of wasting time is destroy yourself, खुद को बर्बाद करना ही समय को बर्बाद करना कहलाता है, इसलिए हमें समय को बर्बाद नहीं करना चाहिए। So we should not waste our time, हमें समय नहीं बर्बाद करना चाहिए। समयबद्धता इंसान, समयबद्ध इंसान ही सफलता प्राप्त करता है। Punctual person do get success, ठीक है ना, यहाँ डज लिखिएगा, डज, ठीक है। हो गया translation, यहीं पर हमारा चैप्टर एंड हो जाता है। अगर आपको इसमें कुछ सुझाव देना है या फिर कुछ पूछना है तो कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। धन्यवाद।